हेलो बच्चों, welcome to Harsh public school Gurugram YouTube channels. तो आज से बच्चों स्टार्ट करने वाले हैं, सीखेंगे subtraction, राइट। तो subtraction का जो है Warm Up है वो आज हम कंप्लीट कवर करेंगे। और उससे पहले अगर आपने चैप्टर फर्स्ट, चैप्टर सेकेंड्स और चैप्टर थर्ड के वीडियोस नहीं देखा है तो चैनल पे विजिट कीजिए और चैनल पे विजिट करने के बाद प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ पे क्लास थर्ड्स के चैप्टर फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड कंप्लीट्स इंटायर चैप्टर यानी self practice by self practice मैंने करवा रखा है, तो आप वहाँ देख करके अपने पीछे के जितने भी प्रॉब्लम्स है सारे क्लियर कर सकते हो, राइट। तो चलिए, और अगर आप कंटिन्यू देख रहे हो तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है। तो आज हम कवर करने वाले हैं Chapter 4 का subtractions का Warm Up. तो इसमें सबसे पहले हमें Learning Outcomes को समझना है कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं और क्या-क्या इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हम सीख जाएंगे। That's important things, okay. So first of all I will cover now. So after study this chapter you will able to write, मतलब इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आप इन सारे चीज़ों के लिए कैपेबल हो जाएंगे या सीख जाएंगे ऐसा। तो देखिए कह रहा है कि perform subtractions of 3 digits number, मतलब 3 डिजिट्स के नंबर को subtractions करना आप अच्छे से इस चैप्टर के अंदर सीखेंगे। And second thing is that कि Learn properties of subtraction, तो subtraction की जो प्रॉपर्टीज है, जो गुण है, वो भी आप इस चैप्टर के अंदर सीखेंगे। And perform of subtractions 4 digit numbers with without and carry, मतलब आप क्या करेंगे, 4 डिजिट्स के नंबर्स कैरी वाला, विदाउट कैरी वाला, दोनों आप सीख जाएंगे इस चैप्टर के अंदर। Learn subtraction across the zero, और कैसे हम किसी नंबर में से zero को subtraction करेंगे ये भी आप सीखेंगे। एंड subtractions के सम्स को कैसे चेक किया जाता है ये भी आप सीखेंगे। और subtraction का क्या फॉर्मूले होते हैं ये भी आप सीखेंगे। मैन्यूर्स होते हैं, सब्ट्राहेंड होते हैं, subtractions होते हैं, ये सारे बातें आप सीखेंगे। Solve the problem based on the real life involve subtraction जो है ये पार्ट्स भी आप सीखेंगे। एंड आफ्टर that जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंग्स है वो क्या है, estimate sums and difference, right. Estimate यानी किसी वैल्यू को आप एस्टिमेट करके उनका सम करेंगे, किसी वैल्यू को एस्टिमेट करके उनको subtractions करेंगे। ये सारे बातें आपको इस चैप्टर के अंदर सीखने को मिलेगा। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर्स है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से या आप इसे सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए तो हम देखते हैं पहला Warm Up में क्या कह रहा है। Subtract the numbers to find the difference. अच्छा, कह रहे subtract the numbers to find the difference, मतलब सब्ट्रैक्ट करना है और सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो डिफरेंस आएगा उसे हमें निकालना है। And colour the petals with the evens answer is red. अच्छा, जो आप subtraction करेंगे और subtraction करने के बाद जो इवन नंबर आएगा उन्हें रेड कलर से करना है। तो आपको बच्चों दो कलर्स लेने हैं, And the odd answer is yellow, और जो ऑड आंसर है उसको येलो करना है। तो आप दो कलर ले लीजिए, एक रेड कलर ले लीजिए और एक येलो कलर लीजिए। अच्छा, तो देखो एक में वर्ड आता है इवन नंबर्स, एक आता है ऑड नंबर। देखो इवन नंबर्स क्या होता है, जिसके जो लास्ट में क्या होता है बच्चों, या तो जीरो आ जाए या टू आ जाए या फोर आ जाए या सिक्स आ जाए या एट आ जाए। अगर ये नंबर आता है ना सब्ट्रैक्शन करने के बाद, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इवन नंबर। क्या बोलते हैं, इवन नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो अगर ये नंबर आता है ना तो आपको रेड कलर करना है। क्या करना है, रेड कलर। यहाँ पे देखो दिया हुआ है, रेड कलर करना है। और जब ऑड आता है तो येलो कलर करना है। तो ऑड क्या होता है सर, देखो वन आ जाए, थ्री आ जाए, फाइव आ जाए, सेवन आ जाए और नाइन आ जाए। अगर ये नंबर आता है ना तो ये हमारा क्या होता है, ऑड नंबर होता है। यानी आप सब्ट्रैक्शन करो, सब्ट्रैक्शन करने के बाद one three five seven nine अगर आता है ना तो ये ऑड नंबर होता है। तो जब ऑड नंबर आएगा तो आपको क्या करना है, येलो कलर करना है। That is the warm up. तो वार्म अप जो है ना इस बुक का काफी खासियत है, यहाँ आपको वार्म अप एक नया चीज सीखने को मिलता है। तो आप देख ही रहे कितनी अच्छा एक पैडल्स के अंदर आपको ये सारी चीजें दिया है और काफी अट्रैक्टिव है और आपको रेड और येलो कलर की ज्ञान भी दे रहा है, तो बहुत अच्छा है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को, है ना। मैं तो डायरेक्ट सभी पेन, पेंसिल से ही करूंगा, बट आपको कलर लेके करना है ना। सो देखो यहाँ पे क्या है बच्चों, यहाँ से हम सॉल्व कर लेते हैं। फिफ्टीन, ये क्या फाइव और ये सेवन, तो फाइव में से सेवन तो लेस होता नहीं है, तो इसमें से आप कैरी लेंगे। तो इसमें से जब कैरी लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, क्योंकि इसमें से वन नहीं टेन आता है ना, क्योंकि ये टेन प्लेस है, तो ये फिफ्टीन हो जाएगा। तो फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो क्या बचेगा बताइए। तो फिफ्टीन में से सेवन जाएगा तो क्या होगा, एट, आठ सात पंद्रह, तो यहाँ एट आ गया। अब यहाँ पे देखो एट क्या आ रहा है, इवन नंबर आ रहा है, तो आपको इसे रेड कलर करना है। क्या करना है, रेड कलर करना है, ठीक है। अच्छा, अब आप ये देखिए एट है, तो एट में से टू जाएगा तो क्या होगा, सिक्स होगा। तो ये भी बच्चों देखो क्या है, सिक्स है, ये क्या आ गया, इवन नंबर आया। इसको भी देख लेते हैं, ये बच गया क्या, सिक्स, सिक्स में से थ्री जाएगा तो क्या होगा, थ्री आएगा। तो ये देखो क्या हो गया, ऑड नंबर है, देखो इसके कैंसिल में है। तो जो ऑड नंबर आता है ना उसे आपको येलो कलर करना है, और जो इवन नंबर आता है ना उसे आपको रेड कलर करना है, जिससे ये एक इंटरेस्टिंग फिगर बन जाएगा आपके लिए, देखने में बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा, ठीक। अच्छा, अब आप इसको सॉल्व करें। देखो इसमें से इसमें कैरी लो, क्योंकि टू में से थ्री तो लेस होगा नहीं, तो इसमें से कैरी लो तो ये ट्वेल्व हो जाएगा। ट्वेल्व में से थ्री जाएगा तो क्या होगा, नाइन आ जाएगा।
ठीक है, ये बच गया सेवन, तो सेवन में से नाइन जाएगा नहीं, इसमें से कैरी लो, तो ये हो जाएगा सेवनटीन, सेवनटीन में से नाइन जाएगा तो क्या हो जाएगा एट। ठीक है, सेवनटीन में से अगर नाइन, नाइन जाएगा तो बच्चों क्या निकल के आ जाएगा, नौ आठ सत्रह आठ हो जाएगा। ठीक है, अब बचेगा ये थ्री, थ्री में से वन जाएगा तो क्या बचेगा, थ्री में से वन जाएगा तो टू बचेगा। अब देखो ये टू इवन नंबर्स है, एट इवन नंबर्स है और नाइन ऑड नंबर्स है, तो टू और एट को क्या करना है, रेड कलर करना है। क्या करना है, रेड कलर करना है, और नाइन को क्या करना है, येलो कलर करना है। तो आप अच्छे से इसको कलर कर लेना। चलिए अब इस पार्ट को देख लेते हैं। तो देखो थ्री में से एट तो लेस होगा नहीं बच्चों, तो इसमें से हमें कैरी लेना है, तो इसमें से जब कैरी लेंगे तो ये क्या हो जाएगा थर्टीन, तो थर्टीन में से एट जाएगा तो क्या बचेगा आठ पाँच तेरह फाइव आ जाएगा। अब बच गया ये सिक्स, सिक्स में से टू जाएगा तो क्या बचेगा फोर। अब ये बच गया सिक्स, सिक्स में से फोर जाएगा तो क्या बचेगा टू। तो अब देखो टू फोर क्या है, इवन नंबर्स है, और फाइव क्या है, ऑड नंबर। तो इवन नंबर को क्या करना है, रेड कलर्स करना है, और ऑड नंबर को क्या करना है, येलो कलर करना है। तो आप इसमें कलर कर देना। समझ आ रहा है अच्छे से। चलिए अब इस क्वेश्चन में देखिए नाइन में से सेवन जाएगा तो क्या हो जाएगा टू आ जाएगा, सेवन में से वन जाएगा तो क्या होगा सिक्स, एट में से टू जाएगा, टू जाएगा तो क्या होगा सिक्स। तो ये देखो तीनों नंबर इवन है, तो जब तीनों नंबर इवन है तो हमें क्या करना है, रेड कलर कर देना है। तो इस सभी को क्या करना है, हमें रेड कलर करना है। ठीक है, चलिए अब आप आगे देखिए, आप चाहो तो इसको भी ऐसे ऐसे नहीं, इस डिजिट को ही कर देना, ठीक है ना, ज़्यादा अच्छा रहेगा। अच्छा इसमें देखिए थ्री में से वन टू जाएगा तो क्या होगा वन, टू में से वन जाएगा वन, फोर, एट में से फोर जाएगा फोर, तो ये क्या हो गया। अब ये देखिए फोर इवन नंबर है और ये वन वन क्या है, ऑड नंबर है। तो इवन नंबर में हमें रेड कलर करना है, ऑड नंबर में क्या करना है, येलो कलर करना है। तो आई होप ये वार्म अप आपको अच्छे से एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, है ना। चलिए तो मिलेंगे नए एक्सरसाइज के साथ बहुत जल्दी, तब तक पढ़ाई करते रहे। All the very best.